नमस्कार, आप देख रहे हैं India News, मैं हूं आपके साथ अर्चना गुप्ता। शहर शहर MMS कांड, कई राज्यों के IT college बदनाम। आपने देखा कि Chandigarh University में किस तरह से MMS कांड निकल कर आया। इस घटना को बताने से पहले एक चीज आपको बता दें कि हमारे देश की ना एक खासियत बहुत अच्छी है। अगर किसी राज्य में कोई घटना घटती है तो वो घटना रुकने के बजाय अन्य राज्यों में भी देखने को मिलती है। आपने इससे पहले अंकिता वाला कांड देखा होगा कि पहले दुमका, फिर दिल्ली, तो फिर उसके बाद यूपी का लखीमपुर खीरी। तो इस तरह से क्या होता है ना कि एक घटना घटती है और उसको हवा मिलती है, उसी तरह की तीन चार घटनाएं एक साथ घटना शुरू हो जाती हैं। अब इसके पीछे वजह क्या है, अभी तक किसी कोई तो उसको ढूंढ नहीं पाया। क्या ये एक सुनियोजित तरीके से इसको किया जाता है या ये अपने आप हो जाता है, ये सबसे बड़ा सवाल है। इसलिए इस विषय में बोलने से पहले मैंने आपको ये बता दिया कि इसका जवाब आप भी ढूंढ रहे होंगे कि एक जैसी घटना अगर होती है तो उसमें लगाम लगने के बजाय वो अन्य राज्यों में कैसे घट जाती है। अब मामला हम आपको Chandigarh University का बता दिया। आपने Chandigarh University में देखा कि किस तरह से Chandigarh University में MMS कांड हुआ, इतना बवाल हुआ जिसको लेकर कई तरह के जांच के आदेश दे दिए गए, कई लोगों को पकड़ा गया और किस तरह से वहां पर जो आंदोलन है वो काफी उग्र हो गया। अब वहां पर जब आरोपी को शिमला से पकड़ कर ले आया गया और एक आरोपी की तलाश की जा रही है, आपने देखा कि चार आरोपी थे जिसमें मुख्य लड़की, उसका बॉयफ्रेंड और एक और व्यक्ति इसमें शामिल था, जिसको जिसको तीन में से तो तीन को पकड़ लिया गया, एक की तलाश जारी है। अब इस तरह के कांड में जब इतनी सख्ती दिखाई गई Chandigarh University की बात, तो उससे उसके बाद तो अन्य कॉलेजों को, अन्य प्रशासनों को इससे सीख लेने की आवश्यकता थी, लेकिन वो मामला ठंडा भी नहीं पड़ा था। उसके बाद आपने देखा कि मुंबई IT, IT में, मुंबई IT में किस तरह से फिर से MMS का कांड सामने आया। या वहां पर भी आपने देखा कि किस तरह से पाइप से नीचे वो युवक चढ़कर MMS बना रहा था, वॉशरूम का ही Video, सेम उसी तरह की घटना मुंबई आईटीआई मुंबई में आपने देखा। उसके बाद अब देखिए कि ये घटना ने अभी जो है, ये घटना अभी ठंडी भी नहीं हुई थी, अब भोपाल के गोविंदपुरा में भी एक ऐसा ही मामला सामने आया है। आपको बता दें कि गोपा आपको बता दें कि भोपाल के गोविंदपुरा में भी जो है एक स्टूडियो, जो आईटीआई कॉलेज है, वहां पर एक छात्रा का Video बनाकर Viral किया गया, जिसके बाद वहां के अशोका गार्डन जो पुलिस है उसने तीन आरोपियों को इसमें गिरफ्तार कर लिया। लेकिन आपको बता दें कि जो तीन आरोपी हैं वो इस आईटीआई कॉलेज के पूर्व छात्र हैं, यानी कि एक्स स्टूडेंट आकर Video बना रहे थे छात्रा का वॉशरूम में, जिसके बाद आईटीआई आईटीआई एक्ट के तहत विभिन्न धाराओं में इनके खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है और उनके खिलाफ अभी और भी जांच जो है वो पड़ताल जारी है और भी जांच की जा रही है कि इसको सुनियोजित तरीके से किस प्रकार से अंजाम दिया गया है और इसके तार कहां कहां तक जुड़े हैं और ये कब से किया जा रहा है, क्या ये पहली बार किया जा रहा है या इसका जो काम है वो पहले से ही शुरू है और ये केवल और केवल अभी जो आकर संज्ञान में आया है। काम तो पहले से हो रहा था, संज्ञान में अभी आया है। ये भी एक जो है वो सवाल उठता है क्योंकि एक जैसी घटना हर राज्य में घट रही है और वो भी या तो आईआईटी कॉलेज होता है या तो आईटीआई कॉलेज होता है। तो ये भी एक बड़ा सवाल है कि घटना रुकने के बजाय किस तरह से एक के बाद एक के बाद एक शहरों में नगद नजर आ रही है। वहीं इसके खिलाफ आपको बता दें कि भोपाल के गोविंदपुरा में जिस तरह से एक छात्रा का तीन आरोपियों ने Video बनाया और Video बनाकर उसको Viral करने की बात की और उसको लगातार और धमकी भी दी जा रही थी कि तुम्हारा Video जो है वो हम Viral कर देंगे, तो आरोपियों के अंदर खौफ आने के बजाय बेखौफ हो रहे हैं आरोपी। ये लगातार ये जो मुद्दा है, ये सवाल है, हम उठा रहे हैं और आपसे भी पूछ रहे हैं कि क्या आपको क्या लगता है कि ये सुनो-, सु-, सुनियोजित तरीके से किया जाता है या फिर हो ये पहले से रहा होता है, लेकिन जब देखा जाता है कि एक राज्य में इसको, इस राज्य में इसके ऊपर संज्ञान लिया गया है तो अन्य राज्यों की घटनाएं भी जो है वो, आ, वो प्रकाश में आती हैं, अन्यथा वो तो ऐसे ही कई राज्यों में इस तरह की घटनाएं हो रही होंगी, कई कॉलेजों में इस तरह की जो घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा होगा। तो कहीं ना कहीं ये जागरूकता पैदा कर रहा है कि एक के बाद एक घटना जो है निकलकर सामने आ रही है या फिर ये सुनियोजित तरीके से किया जा रहा है। इस पर आप क्या सोचते हैं हमें जरूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए India News.